उम्र थका नहीं सकती, ठोकरें गिरा नहीं सकती। उम्र थका नहीं सकती और ठोकरें गिरा नहीं सकती। अगर जिद है जीतने का, अगर जिद है जीतने का, तो परिस्थितियाँ भी हरा नहीं सकती। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार pvrstudy में। आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे कक्षा 10 के एनसीईआरटी गणित प्रश्नावली 8.3, जो कि आपको ऊपर दिख रहा है एक्सरसाइज 8.3, class 10th का मैथमेटिक्स है, आपको मालूम है। क्वेश्चन नंबर सेकंड से हम लोग स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, अ, क्या कह रहा है भाई, पढ़िए। कह रहा है कि दिखाइए कि, इसमें दो पार्ट है, दिखाना है, दिखाने का मतलब प्रूव करना है आपको। Tan forty eight degree into tan twenty three degree into tan four zero forty two into tan four sixty seven equal one. Question board पर आ चुका है, अब ध्यान देना, समझना क्या कहता है भाई। इसको हमें दिखाना मतलब प्रूव करना वन के बराबर। देखो बच्चों, आप सबको पता है, हम आपको स्टार्टिंग में बताए हुए हैं जब आपको कॉन्सेप्ट सिखाए हैं कि ये, अ, टेन नब्बे minus theta equal cot theta, ये होता है, आप सभी जानते हो। थीटा का मान कुछ भी हो सकता है। तो देखो बाबू, इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ, अ, टेन नब्बे माइनस, आप देखो इसमें से अगर आप नब्बे से फोर्टी टू सब्ट्रैक्ट करोगे तो फोर्टी एट आएगा कि नहीं, करके देखो आएगा ना। इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ। उसके बाद जो ट्वेंटी थ्री है बाबू, इसको लिख सकता हूँ मैं टेन नब्बे माइनस सिक्सटी सिक्सटी सेवन। क्यों, मैं सही लिख रहा हूँ कि गलत भाई? हम्म, ऐसा हो सकता है ना। और ये फोर्टी टू जो है टेन का, इसको ऐसे लिख देंगे इंटू टेन का जो सिक्सटी सेवन है इसको ऐसे लिख देंगे बराबर का वन, इसको भी ऐसे लिखते चलो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो टेन नब्बे माइनस थीटा आप सबको पता है बच्चा, ये कॉट थीटा होता है, थीटा की जगह पे फोर्टी टू है, वैसे यहाँ भी हो जाएगा तो ये हो जाएगा कॉट सिक्सटी सेवन, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इंटू ये टेन फोर्टी टू ऐसे उतर जाएगा और इंटू टेन सिक्सटी सेवन ऐसे उतर जाएगा बराबर का वन, ठीक है, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं। ये सूत्र मैं लिखा था, इसको मैं मिटा देता हूँ, इसका इसमें काम नहीं था, ठीक है। तो देखो भैया, ये भी फार्मूला जानते हो बाबू, इधर साइड देखो ये सूत्र होता है कि टेन थीटा को आप वन अपान कॉट थीटा लिख सकते हो, ये अपोजिट होते हैं ना, ये सूत्र होता है ना। तो इसी तरह से हम इसको लिख सकता हूँ, क्या ध्यान देना, वन अपान इसको क्या लिख सकते हैं भाई, टेन थीटा को वन अपान कॉट थीटा लिख सकते हैं तो कॉट थीटा को वन अपान टेन थीटा लिख सकते हैं। यहाँ थीटा की जगह पर फोर्टी टू है तो ये हो जाएगा टेन फोर्टी टू। ठीक है, थोड़ा पतला दिख रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं। इंटू इसको भी हो जाएगा वन अपान ये टेन सिक्सटी सेवन इंटू ये टेन फोर्टी टू इंटू ये tan sixty seven equal one. देखो बाबू, ये फोर्टी टू नीचे है, हर में है, ये अंश में है, कट गया, ये हर में है, ये अंश में है, यानी वन इक्वल वन। ये दिखाने को बोला था, यही प्रूव करना था। आप नीचे लिख दोगे प्रूव्ड, मतलब सिद्ध हुआ। ठीक है, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं। नेक्स्ट पार्ट दिखाता हूँ, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से, अगले पार्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करिए, वीडियो को स्क्रीन पर टच करके लिखिए, रोक करके लिख लीजिए। अगर अभी तक आपने pvrstudy को यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, और फेसबुक पर भी फॉलो कर लें। चलिए नेक्स्ट स्टेप इसका देखिए, अगला पार्ट इसमें दो है। देखिए ये भी पार्ट आपके सामने आ चुका है, अब ध्यान देना। इसमें क्या करने को कह रहा है भैया, कह रहा है इसको भी प्रूव करिए जीरो के बराबर है। बहुत सिंपल सा है, क्वेश्चन हटाइए, मैं दिखाता हूँ। देखिए कॉस थर्टी एट ना, देखो बाबू इसको आप लिख सकते हो थर्टी एट की जगह पे नब्बे माइनस फिफ्टी टू। एक्चुअली ऐसा क्यों लिखा मैंने, आ, क्योंकि आपको पता है कि नब्बे में से जब फिफ्टी टू घटाते हैं, ये देखो तो थर्टी एट आता है, आता है ना, यानी थर्टी एट की जगह पे हम नब्बे माइनस फिफ्टी टू लिख सकते हैं। इसी तरह से इसमें कॉस ये नब्बे माइनस थर्टी एट, ठीक है, नो डाउट ये माइनस का साइन है, माइनस साइन अड़तीस इंटू ये साइन फिफ्टी टू इक्वल जीरो, कोई दिक्कत नहीं है। कॉस नब्बे माइनस थीटा, आपको पता है कि साइन थीटा होता है, थीटा का वैल्यू फिफ्टी टू है तो वैसे हो गया। कॉस नब्बे माइनस थीटा ये भी हो जाएगा साइन थीटा माइनस साइन का थर्टी एट इंटू साइन का फिफ्टी टू इक्वल जीरो। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं, ये फिफ्टी टू है, याद रखना, ठीक है। देखो बाबू ये पूरा पूरा और ये पूरा बराबर है, है ना बराबर। जैसे अगर मैं बोलूं कि पाँच में से पाँच घटाओगे तो क्या आएगा, आप कहोगे शून्य आएगा। तो उसी तरह से ये दोनों पद क्या है एक दूसरे के इक्वल हैं। हम कह सकते हैं यहाँ पर नीचे ये जीरो के बराबर है, लेकिन यहाँ बराबर नहीं, यहाँ एरो लगेगा, ठीक है, क्योंकि उधर साइड बराबर लगा एक जगह, इसलिए यहाँ एरो लगाना बराबर दो जगह नहीं लगता है। तो ये क्या हो गया, चाहे ये बराबर यहाँ लिख लो चाहे यहीं लिख दो, बराबर जीरो लिख दो, प्रूव्ड, यही तो करना था। प्रूव्ड क्या हो गया, सिद्ध हो गया, ठीक है। ये क्या करना था हमें, यही फाइंड करना था। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर दूसरा पूरा कंप्लीट हो गया। लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर अभी तक आपने क्लास को लाइक नहीं किया तो बाबू लाइक कर दीजिए pvrstudy क्लास को। हाँ, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड।
जल्दी करिए, नोट करिए फटाफट, वीडियो रोक करके स्क्रीनशॉट लीजिए। नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला देखिए क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, देखिए क्या कहता है, ध्यान से देखिए। कह रहा है कि यदि tan two A equal cot A minus eighteen, जहां टू ए एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे देखेंगे, सीबीएसई वाले उनके बुक में लिखा होगा if tan two A equal cot A minus eighteen where two A is an acute angle, find the value of A. ठीक है, इंग्लिश में क्या लिखा होगा बेटा सुन लिए ना, हिंदी में तो स्क्रीन पे लिखा ही है। कह रहा है if tan two A equal cot A minus eighteen where two A is an acute angle, acute angle means न्यून कोण, find the value of A. चलिए हम लोग फाइंड करते हैं, बहुत ही सिंपल सा है। आ, आप लोग लिख लेंगे गिवन, यहाँ पे लिख लो बेटा, आप लोग हाल में लिखो गिवन। गिवन है हमें tan two A equal cot A minus eighteen. देखिए ये गिवन है, हम सबको पता है कि टेन ए को हम लिख सकते हैं कॉट नब्बे माइनस ए, है ना, लिख सकते हैं। तो इसकी जगह पे मैं लिख सकता हूँ कॉट नब्बे माइनस ए, ए की जगह पर इसमें टू ए है, याद रखना ये कोण की जगह पे है टू ए, तो टू ए पूरा लिखा जाएगा, इक्वल ये cot A minus one eight eighteen. इसमें किसी को डाउट नहीं। देखो बेटा बहुत आसान है बाबू, ये कॉट से कॉट कैंसिल, बराबर नहीं लगेगा। अब बचेगा नब्बे minus two A equal A minus one eight eighteen. इसमें कोई डाउट नहीं किसी को। तो ये टू ए यहाँ ध्यान रखना, आ, कैसे करें भाई, माइनस का टू ए, इधर से ए इधर आएगा तो ये भी माइनस में हो जाएगा, बराबर ये माइनस का एटीन और माइनस का नाइन जीरो नाइन्टी। अब देखो ये माइनस का थ्री ए इक्वल माइनस का एक सौ आठ, दोनों तरफ माइनस है इसलिए प्लस हो जाएगा, यानी ए इक्वल हो जाएगा एक सौ आठ बटा तीन, तीन त्रिका नौ, तीन छंग अठारह। आप कह सकते हो कि ए की वैल्यू कितना आ गई बाबू, थर्टी सिक्स डिग्री, यानी कितना आ गया छत्तीस। सबको समझ में आया? अभी ये पेन थोड़ी नई है इस वजह से हल्का पतली चल रही है। चलिए कोई दिक्कत नहीं ना, डन। इस तरह से आपका तीसरा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा अगर आप इसे यूट्यूब पे फ्री में देख पा रहे हैं तो, अन्यथा पूरा कंप्लीट कोर्स तो PVRstudy ऐप के अंदर मिलता है, है ना। आज ही इंस्टॉल करें, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दी गई होगी, PVRstudy ऐप। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, PVRstudy की स्पेलिंग आपको स्क्रीन पे दिख रही है, नीचे स्क्रीन पे चल रहा है ऐसे मैसेज ना, वहां से स्पेलिंग देख लो। अगला सवाल क्वेश्चन ध्यान से रीड करिए, ऊपर लिखा हुआ है, कह रहा है कि यदि टेन ए बराबर कॉट बी है तो सिद्ध कीजिए कि ए प्लस बी इक्वल नब्बे डिग्री है। क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे देखेंगे, if tan A equal cot B prove that A plus B equal nine zero ninety. Okay, चलिए बच्चों प्रूव करते हैं। देखो सिंपल सा है, टेन ए की जगह पर हाँ आप ऐसे लिख लेना गिवन, इंग्लिश वाले हिंदी वाले लिख लेंगे दिया है, ठीक है, हिंदी वाले लिख लेंगे दिया है, बस केवल हिंदी इंग्लिश में इतना अंतर है, बाकी लिखना यही है सबको, ठीक है। तो बेटा कॉट ए की जगह पे, सॉरी टेन ए की जगह पे मैं लिख सकता हूँ कॉट नब्बे माइनस ए, ठीक है। और इधर साइड में बी वाले में क्या करोगे, इसको कुछ नहीं करना है, ये कॉट बी, देखो कॉट से कॉट कट जाएगा, तो अब क्या होगा, नब्बे माइनस ए इक्वल बी। यहाँ से अगर हम निकालना चाहें तो ये क्या बनेगा भाई, हाँ क्या बनेगा, सीधा सा बात है, अगर ये उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो हम ऐसे भी लिख सकता हूँ बी प्लस ए। हमें सिद्ध भी तो यही करना था ना, हम इसे सीधा भी तो कर सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। ये ए प्लस बी, यही तो सिद्ध करना था। लिखो proved, proved, P R O V E D proved, Hindi medium वाले लिखेंगे सिद्ध हुआ। कुछ लोग कंफ्यूजन में होंगे तो बेटा चाहे इसको ऐसे लिखो या इसको ऐसे लिखो, दोनों का मतलब एक है, कोई गलत नहीं काटेगा, ठीक है, समझ गए ना। ये था आपका फोर नंबर क्वेश्चन, लिख लीजिए जल्दी से। मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर आप यूट्यूब पे इस वीडियो को देख पा रहे हैं तो PVRstudy चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हाँ, इस समय प्रेजेंट टाइम में सुबह आठ बजे यूट्यूब पे ये फ्री क्लासें चल रही हैं। जो बच्चे कमेंट कर रहे हैं मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, लेकिन क्लास आगे पढ़ानी है। मिस्टर रविशंकर देख रहा हूँ, हाँ, पूनम कुमारी, अनुपम, अनुराधा, रवि, सबके कमेंट आ रहे हैं, लेकिन थोड़ा वेट कर लीजिए, पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने जल्दी देखिए, क्वेश्चन देखिए नीचे स्क्रीन पर आ गया है, क्या कह रहा है ध्यान दीजिए, सुनिए। कह रहा है कि यदि sec four A equal cosec A minus twenty, जहां फोर ए एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं, डोंट वरी। चलिए आप लोग लिखिए गिवन, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे गिवन, हिंदी वाला बच्चा लिखेगा दिया है, ठीक है, ये दिया है। देखो बेटा सेक जो है ये मैंने आपको कई बार बताया, कई बार पढ़ाया है कि सेक जो है वो कॉसेक का उल्टा है, है ना। तो सेक फोर ए की जगह पे मैं लिख सकता हूँ कॉसेक नब्बे माइनस फोर ए, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है ना। इधर साइड में ये दिया ऑलरेडी, इसमें हम कुछ नहीं करेंगे, ए माइनस ट्वेंटी ऐसे लिख लेंगे। कॉसेक से कॉसेक कैंसिल हो जाएगा, नब्बे minus four A equal A minus का ट्वेंटी। इसमें किसी को कोई प्रकार की आपत्ति है तो बताओ, नहीं ना, एकदम क्लियर है ना। जिनका वीडियो विजिबिलिटी थोड़ा कम है वो थोड़ा क्वालिटी बढ़ा लें, अच्छा दिखेगा, ठीक है।
चलिए, बहुत अच्छा है। तो भाई ये नब्बे ऐसे रहेगा बाबू, इधर का माइनस ट्वेंटी इधर आएगा तो प्लस का ट्वेंटी हो जाएगा, ये ए माइनस का फोर ए तो ये प्लस का फोर ए, ठीक है? क्योंकि दूसरे साइड जाएगा तो चिन्ह बदल जाता है तो ये सत्तर और ये जुड़ेगा तो एक सौ दस हो जाएगा, ये फाइव ए हो जाएगा। क्यों भाई? फोर ए और ये हो जाएगा फाइव ए ना तो यहाँ से आपका एक सौ दस बटा पाँच बराबर ए, पाँच से काटोगे पाँच दूना दस, पाँच दूना दस, यानी ए का मान कितना आएगा? ट्वेंटी टू डिग्री। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन छठा नंबर, आप लोग होमवर्क करोगे क्योंकि मैं सारा प्रश्न करवा रहा हूँ, इस चैप्टर का सिर्फ एक है, तुम्हें होमवर्क दे रहा हूँ बेटा। तो क्वेश्चन नंबर छः आप लोग होमवर्क करोगे, कोई डाउट होगा तो बताना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सातवां बहुत आसान है, इधर साइड में मैं हल कर दूंगा सातवां, बस देखते चलो, ठीक है। सेवन नंबर और इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन, चलो भाई दिखाओ, नीचे देखिए क्या कह रहा है। पहले हिंदी में क्वेश्चन दिखा दिया हूँ, इंग्लिश में मैं पढ़ दूंगा, ठीक है, सुन लेना। इंग्लिश वाले बच्चे तेज होते हैं इसलिए वो समझ जाते हैं, हिंदी वाले गधा नहीं होते, वो भी तेज होते हैं, लेकिन थोड़ा हिंदी कठिन होती है इसलिए दिखा दे रहा हूँ। चलो, कह रहा है कि sine 67 degree plus cos 75 degree को जीरो और 45 के बीच के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त कीजिए। मतलब साइन जो सड़सठ डिग्री है, कॉस पचहत्तर है, इसे जीरो और पैंतालीस के त्रिकोणमितीय अनुपात के पदों में व्यक्त करना है, ठीक है। आप लिख लो गिवन, क्या लिखोगे भैया? लिख लो गिवन, गिवन लिखो, हिंदी वाला लिखेगा दिया है, दिया है, क्या दिया है? साइन सिक्सटी सेवन प्लस क्या दिया है भाई? प्लस कॉस पचहत्तर, यही दिया है और कुछ तो नहीं दिया ना। तो क्या करोगे बच्चा, क्या करोगे बाबू? इसकी जगह पे मैं लिख सकता हूँ साइन नब्बे माइनस ट्वेंटी थ्री, बोलो लिख सकता हूँ कि नहीं भाई? नब्बे से जब तेईस घटाओगे तो सड़सठ आएगा ना, हम्म, नब्बे से बीस घटाओगे अगर तो सत्तर आएगा, सही बोल रहा हूँ ना? तीन और घटा लोगे सड़सठ आएगा, ठीक है। उसी तरह से कॉस सेवेंटी फाइव वाला जो है उसको भी हम कर सकते हैं, क्या इसको हम कर सकते हैं कॉस नब्बे माइनस वन फाइव फिफ्टीन। इस तरह से साथियों जब इसे हम घटा लेंगे बाबू तो ये क्या आ जाएगा, साइन नब्बे माइनस थीटा। आपको पता है कि साइन नब्बे माइनस थीटा क्या हो जाता है, कॉस थीटा। ये मैंने बताया है कि अगर कोण नब्बे या दो सौ सत्तर में है तो राशि चेंज हो जाती है, तो कॉस थीटा, थीटा का मान ट्वेंटी थ्री है, प्लस ये हो जाएगा साइन थीटा, थीटा का मान कितना है, वन फाइव फिफ्टीन है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका आंसर। आंसर क्यों हो गया, क्योंकि ये कह रहा था कि इनको जीरो और पैंतालीस के बीच के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त कीजिए। तो भैया ये पंद्रह है, ये तेईस है, बताइए जीरो से पैंतालीस के बीच में दोनों आता है ना? हाँ, ऐसा तो नहीं कि कोई कोण पैंतालीस से ज़्यादा है, कोई कोण पैंतालीस से ज़्यादा तो नहीं है ना, जीरो और पैंतालीस के बीच हो गया। तो इस तरह से प्रिय साथियों आपका ये पूरा एक्सरसाइज खत्म हो गया। अगर इसमें किसी को कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताइए, ठीक है। अगर आप पूरा कंप्लीट कोर्स जल्दी से जल्दी पढ़ना चाहते हैं एक साथ, तो आप प्ले स्टोर से PVRstudy app download करिए, इकट्ठा मिल जाएगा। चाहे जब पढ़ो चाहे जितना पढ़ो, पाँच पाँच घंटे पढ़ाई करो आप। कोई डाउट है व्हाट्सएप पे पूछो, ठीक है। नीचे का व्हाट्सएप नंबर चल रहा है स्क्रीन पे, अगर आप देख रहे हो तो आपको क्लियर हो रहा होगा, है ना। चलते हैं, फिर मिलेंगे अगली एक्सरसाइज में बहुत जल्दी ही। इंतजार करिएगा, कहीं मत जाइएगा, मेहनत करिए, जितना पढ़ाया जा रहा है उतना रिवीजन करते रहिए। ये मत परेशान होइए कि सिलेबस नहीं पूरा, कोर्स नहीं पूरा, जितना पढ़िए तैयार करिए बस, ठीक है। टेंशन बिल्कुल भी नहीं रखना है। Thank you.